नमस्कार, मैं राकेश मोहन सिंह और आप सभी का स्वागत है next9political byte के खास कार्यक्रम में विश्लेषण आज का। आज का विश्लेषण किस पर होगा, आप अंदाजा लगाइए। नहीं लगा पा रहे हैं, लगाइए। आ, आज का विश्लेषण है कल के चुनाव पर। छत्तीसगढ़ के दोनों चरणों के चुनाव मतदान खत्म हो गए कल, यानी बीता हुआ कल महाराज, आने वाला कल नहीं। तो उस दोनों चरणों के मतदान खत्म हो गए। एमपी में एक ही चरण में मतदान था, वो भी समाप्त हो गया। लेकिन क्या रोचक हुआ, छत्तीसगढ़ में भी कुछ हिंसक छिटपुट घटनाएं हुई, लेकिन माहौल बना रहा मध्य प्रदेश को लेकर। मेरे को याद नहीं पड़ता है कि मध्य प्रदेश में पिछली बार कब इस तरह की हिंसक झड़पें चुनाव के दौरान या इस तरह की हिंसा चुनाव के दौरान देखी गई। क्या ये किसी तरह की एक मतलब चिड़चिड़ापन था सत्ता पक्ष की तरफ से, या आखिर कैसे शिवराज चौहान जो कहते थे कि यहाँ पर सुशासन है, यहाँ पर कानून का शासन है, यहाँ पर शिवराज की सरकार है, यहाँ पर मामा की सरकार है, किसी को खतरा नहीं, उन्हीं मामा की सरकार जब वह आचार संहिता के दौरान कार्यवाहक मुख्यमंत्री है, उन्हीं के प्रदेश में चुनाव के दौरान इस तरह की हिंसा होती है, कौन है जिम्मेवार? लेकिन तमाम चीजों के बीच में सबसे इंटरेस्टिंग बात एक निकल के आई, शिवपुरी। नाम जानते होंगे आप, शिवपुरी मध्य प्रदेश की राजनीति का एक ऐसा नाम जिसके बारे में हर कोई सुनना चाहता है, समझना चाहता है और वहां की राजनीतिक गतिविधियों पर बड़ी बारीकी से नजर रखता है। चलिए उससे पहले एक सवाल का आप जवाब दीजिए कि कब्रिस्तान और शमशान से क्या मिलता है? सिंपल सा जवाब है, कब्रिस्तान में जो मुस्लिम समुदाय है, अल्पसंख्यक समुदाय है, उनके यहाँ किसी का देहांत हो जाता है तो उनके धार्मिक व्यवस्था के तहत व्यक्ति को कब्रिस्तान में दफनाया जाता है, और हिंदू में के, किसी का देहांत हो जाता है तो उनकी धार्मिक व्यवस्था के तहत शमशान घाट में उनका अंतिम संस्कार किया जाता है। यही सब काम होता है। यानी शमशान से आपको अस्थि मिलेगी और अगर कब्रिस्तान की खुदाई करें तो आपको नरकंकाल मिल जाएंगे। यही मिलता है, आपकी समझ के अनुसार भी यही मिलता होगा। लेकिन कल शिवपुरी में क्या मिला? कल शिवपुरी में मिला कब्रिस्तान के भीतर से, जहां से अभी तक पूरी तरीके से नरकंकाल मिलते थे, कल शिवपुरी में छह ईवीएम मशीन मिली। आप सोचिए कितनी इंटरेस्टिंग सी बात है कि इस देश के लोकतंत्र को कब्रिस्तानों में दफनाया जाने लगा है।
कब्रिस्तान में अब ईवीएम मशीनें मिलने लगी है और वो भी एक दो नहीं, छह ईवीएम मशीनें। जब ईवीएम मशीनें पकड़ में आई तो हंगामा शुरू हो गया, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने हो हल्ला कर दिया, तो चुनाव आयोग के अधिकारियों के पैर, हाथ पैर फूल गए, सकपका गए बेचारे, अब क्या जवाब दें। अब जवाब तो देना था कांग्रेस कार्यकर्ताओं और जो बूथ सदस्य होता है, जो बूथ कार्यकर्ता होता है कांग्रेस का, जिसकी हर पार्टी दल की तरफ से ड्यूटी लगती है ये बात सुनिश्चित करने के लिए कि मतदान के तरह तहत किसी भी तरह की अनियमितता या प्रक्रिया में किसी तरह का घालमेल तो नहीं हो रहा, उस व्यक्ति को चुनाव आयोग का व्यक्ति, एक संवैधानिक संस्था पर बैठा व्यक्ति सही से जवाब नहीं दे पा रहा था। जब कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने इस पूरे माहौल को और उस चुनाव आयोग के अधिकारी या जो भी चुनाव आयोग की तरफ से वह बात कर रहा था, जब वीडियो बनाना शुरू किया तो उनका एक वाक्य था कि भैया हमें बात तो कर लेने दो, ये कैसी सकपकाहट, जब सब ठीक था तो क्यों घबराना, वीडियो रिकॉर्ड होने दीजिए। लेकिन वीडियो रिकॉर्ड नहीं करने देने का वह बार-बार अनुरोध कर रहा था। ये भी इस देश के लोकतांत्रिक व्यवस्था ने और ऐसे चुनाव आयोग के इतिहास में पहली बार हो रहा होगा जिसके एक मुख्य चुनाव आयोग टी एन शेषन भी थे, जिनका एक कहावत, जिनका एक कथन मुझे याद आता है कि मैं हर रोज सुबह नाश्ते में नेताओं को खाता हूँ। ये वही चुनाव आयुक्त है, वही चुनाव आयोग है और वही चुनाव आयोग के ये अधिकारी हैं जो आज एक बूथ स्तर पर मतदान केंद्र पर लगाए ड्यूटी पार्टी कार्यकर्ताओं को ठीक से जवाब नहीं दे पा रहे। आखिर ये कब्र में दफनती लोकतंत्र के खून से किसकी सत्ता बनाने की कोशिश थी, ये चुनाव आयुक्त को और चुनाव आयोग को बताना होगा। आखिर क्यों जब सुप्रीम कोर्ट ने यह सुनिश्चित करने का फैसला किया कि संवैधानिक संस्था की प्रतिष्ठा, मर्यादा, गरिमा, सिद्धांत बने रहे, उस समय क्या हड़बड़ी थी कि सरकार ने विधायिका की मदद लेकर, संसद की मदद लेकर एक ऐसा विधेयक पास किया जिसने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लगभग पलट दिया। हम पूरी तरीके से नहीं कह रहे हैं, लेकिन लगभग पलट दिया। ये भी अपने आप में प्रश्न चिन्हों के बीच में खड़ा सवाल है जो पूछ रही है जनता कि आखिर ऐसा किन मजबूरियों में किया गया। तीसरी बात दर्शकों, एक बात और एक घटना, जब हम बात मध्य प्रदेश में मिली ईवीएम, लवारिस ईवीएम की बात कर रहे हैं, जिस तरीके से लोगों का कहना है कि लोकतंत्र भी लवारिस हो गया, एक घटना का मैं जिक्र करता हूं। वर्ष था दोस्तों 2017, इस बार जिला है शिवपुरी, उस बार जिला था भिंड। अब आप सुनिएगा उस समय क्या हुआ। मध्य प्रदेश जिले के अटेर में, अटेर मध्य प्रदेश के भिंड जिले में पड़ता है, अटेर में मशीनों का डेमो चल रहा था 2017।
और उसी दौरान देखा गया कि किसी भी बटन को दबाने पर वीवीपैट पर्चा भारतीय जनता पार्टी का ही निकल रहा था, जिसके बाद जिला के कलेक्टर और पुलिस अधीक्षक को हटा दिया गया था। चुनाव आयोग ने भी इस मामले की पूरी जानकारी राज्य की निर्वाचन अधिकारी सेलिना सिंह से ली थी। इसके बाद ये कार्रवाई हुई। सेलिना सिंह ने तब कहा था कि मशीनें ठीक से कैलिब्रेट नहीं हुई थी। दर्शकों, इस लाइन को सुनिएगा, ठीक से कैलिब्रेट। तो क्या इस बात की संभावना नहीं है कि ईवीएम मशीनों का कैलिब्रेशन इस हिसाब से भी हो जाए कि वीवीपैट में तो किसी भी दल की पर्ची दिख जाए, लेकिन जो रिकॉर्ड कर रहा है मतदान अंदर, उस कैलिब्रेशन को आप ऐसा कर दें कि वह सिर्फ भाजपा के हित में ही गिरे। ये अपने आप में सवाल है और ये मेरा कहना नहीं है। उस समय जो मध्य प्रदेश में राज्य निर्वाचन अधिकारी थी सेलिना सिंह, उनका कहना है। तो ये अपने आप में इस बात को कहीं ना कहीं झुटलाता है कि ईवीएम मशीनों में गड़बड़ी नहीं की जा सकती। दर्शकों, ईवीएम आज हम वहां पर भाजपा का शासन है या केंद्र में भाजपा का शासन है, इसलिए सरकार, सरकार से सवाल पूछना या सरकार के काम करने के तरीके पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करना हमारा फर्ज है। लेकिन ईवीएम के मसले पर भाजपा भी कभी पीछे नहीं रही है। मैं आपको कुछ डाटा दे देना चाहूंगा। जीवीएल नरसिम्हा, भाजपा के बड़े नेता, राज्यसभा सांसद, उन्होंने तो ईवीएम के ऊपर पूरी की पूरी किताब लिख दी, democracy at risk, can we trust और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। ये भाजपा का कहना था जब सत्ता में कांग्रेस की सरकार थी। ईवीएम पर सभी ने हमला किया। भाजपा के दूसरे सबसे बड़े नेता सुब्रमण्यम स्वामी का भी जिक्र मैं करना चाहूंगा। उन्होंने भी 2009 के चुनाव में ईवीएम पर सवालिया निशान खड़े किए थे। सुब्रमण्यम स्वामी ने ये कहा था कि 90 लोकसभा सीटें ऐसी थी जहां पर कांग्रेस का जीतना बिल्कुल असंभव था, लेकिन कांग्रेस वहां जीत गई, तो ईवीएम में गड़बड़ हो सकता है। और दर्शकों, आपकी जानकारी के लिए और बता दूं, ईवीएम पर सबसे पहला सवाल खड़ा किया गया था, वर्ष था 2004, और आप चौंक जाएंगे, खड़ा किसने किया था सवाल? सवाल खड़ा किया था दिल्ली की सांसद, नई दिल्ली क्षेत्र की सांसद मीनाक्षी लेखी के पिता, और जो उस वक्त के सबसे बड़े वकील थे, उन्होंने आ, सवाल खड़ा किया प्राणनाथ लेखी ने। तो ईवीएम एक ऐसा मसला है इस देश के लोकतंत्र में कि जिस दौर में लोकतंत्र और संवैधानिक संस्थाओं पर लगातार संदेह बढ़ता जा रहा है, उस दौर में ईवीएम पर चुप्पी हर दल ने अपने अपने हिसाब से ले रखी है और अपनी अपनी सुविधा के हिसाब से वह ईवीएम पर चुप्पी तोड़ते हैं। अंत में मैं अपनी बात इस बात के साथ समाप्त करूंगा कि लोकतंत्र के भीतर संवैधानिक संस्थाएं लोकतंत्र का प्रतीक हैं। अगर देश के किसी भी एक व्यक्ति के मन में संवैधानिक संस्थाओं को लेकर संदेह उत्पन्न होगा तो इसमें किसी बात की अतिशयोक्ति नहीं है कि वह पूरे लोकतंत्र की वजूद पर सवाल खड़ा कर रहा है। और लोकतंत्र प्रतिष्ठा और विश्वास से चलता है, बल पर नहीं। आज के विश्लेषण में इतना ही। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए next9 political byte. धन्यवाद।